Motion, जब भी बॉडी की एक पोजीशन चेंज होती है टाइम के साथ तो बॉडी बॉडी जो मूव कर रही है बेसिकली कोई चीज मूव कर रही है या रेस्ट पर है, ये पूरी तरह से एक ऑब्जर्वर डिपेंडेंट क्वांटिटी। पहला टॉपिक है आपका motion. Motion क्या होता है सभी को पता है। जब भी बॉडी की एक पोजीशन चेंज होती है टाइम के साथ तो बॉडी क्या होती है, हमारी बॉडी, हम बोलते हैं कि हमारी बॉडी motion में है, बॉडी हमारी मूव कर रही है। अब बॉडी जो मूव कर रही है बेसिकली कोई चीज मूव कर रही है या रेस्ट पर है, ये पूरी तरह से एक ऑब्जर्वर डिपेंडेंट क्वांटिटी है। ठीक है, देखने वाले के नजरिए पर डिपेंड करता है कि कोई चीज वाकई में मूव कर रही है या रेस्ट पर है। ठीक है, जैसे कि अगर मान के चलो आपके एक कोई यहां पर ट्रेन है, ठीक है, और इस ट्रेन में कोई दो लोग बैठे हुए हैं, ठीक है, पहला है आपका राम, दूसरा है श्याम। अच्छा, दोनों लोग बैठे हैं आमने सामने, तो और ट्रेन हमारी आगे चल रही है, ठीक है। राम को लगेगा कि श्याम कैसा है, रेस्ट पर है, राम को ये कतई मूव नहीं करता कि श्याम मूव कर रहा है, ठीक है। और अगर ट्रेन आपकी आगे जा रही है और मान के चलो आपका बाहर कोई एक नीम का या बरगद का पेड़ लगा हुआ है, ठीक है, चलो भाई, तो इसको क्या लगेगा, राम को क्या लगेगा, राम को ऐसा लगेगा कि जो बरगद का पेड़ है ये कहां जा रहा है, पीछे जा रहा है, ऐसा लगेगा। आपने कभी कभी देखा होगा ना, अगर आप ट्रेन में बैठते हो तो आपको ऐसा लगता है कि नहीं ट्रेन रुकी हुई है, जबकि ट्रेन की पटरियां पीछे जा रही हैं, पेड़ पौधे हैं वो पीछे जा रहे हैं। तो बेसिकली, और बाहर अगर कोई पर्सन खड़ा है तो इसको क्या लगता है, बाहर वाले पर्सन को पता है कि नहीं ये दोनों आगे जा रहे हैं और ये पेड़ कैसा है, पेड़ तो रेस्ट पर है। कहने का मतलब यह है कोई चीज मूव कर रही है या रेस्ट पर है, ये एंटायरली इस बात पर डिपेंड करती है कि उसको देखने वाला कौन है, नजरिए पर डिपेंड करता है। ठीक है, तो concept of rest and motion is entirely observer dependent.